सावधान, दुनिया में गैजेट वॉर की दस्तक। फोन पर बजी घंटी, आतंकी के उड़ गए चीथड़े। हिजबुल्लाह ने मोसाद से बचने को अपनाया पेजर, लेकिन वही लाया मौत का पैगाम। पहले टेलीफोन, फिर मोबाइल, अब पेजर और वॉकी टॉकी। सोचिए अगर ऐसी तकनीक हो जो आपके हाथ में मौजूद इस मोबाइल फोन पर धमाका कर दे तो क्या होगा। आपको बता दें, इजराइल अपने दुश्मन के खात्मे के लिए ये तकनीक अपना चुका है। बीते दिनों लेबनान में हिजबुल्लाह के 100 ग्राम की पेजर और वॉकी टॉकी पर इसी तरह के धमाके हुए। इस तरह के सीक्रेट प्लानिंग के लिए इजराइल पर दुनिया को शक है। अब तक लेबनान में एक के बाद एक पेजर धमाके और वॉकी टॉकी ये धमाकों से बत्तीस से लोग घायल हो चुके हैं और करीब 40 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। इजराइल का दशकों पुराना इतिहास है जब उसने तकनीक के इस्तेमाल से दुश्मन पर न सिर्फ निगरानी रखी बल्कि उनको मौत के घाट भी उतार दिया। साल 1972 में म्यूनिख ओलंपिक में 11 इजरायली खिलाड़ियों की हत्या की जिम्मेदारी तब फिलिस्तीनी मुक्ति संगठन ने ली थी। इस नापाक हरकत का जवाब इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद ने ऐसे दिया कि पूरी दुनिया में सबसे खतरनाक खुफिया एजेंसी के नाम से मोसाद को पहचाना जाने लगा। मोसाद ने पेरिस में पीएलओ के डेलीगेट महमूद हमशारी के फोन प्लेटफॉर्म को इतनी होशियारी से बदला कि किसी को कानो कान खबर नहीं लगी। 8 दिसंबर को जैसे ही हमशारी फोन उठाता है तो मोसाद ने ऐसा धमाका किया कि महमूद हमशारी का शरीर लहूलुहान हो गया। उसने अपना पैर खो दिया। घटना के कुछ दिन बाद उसकी मौत हो गई। इसके बाद से इजराइल ने आतंकियों को खत्म करने का सिलसिला जारी रखा। साल उन्नीस सौ छियानवे में हमास के टॉप आतंकी याह्या अय्याश को खत्म किया। इजराइल ने आतंकी के दोस्त के जरिए उस तक बम से भरा एक फोन पहुंचाया। जैसे ही फोन पर याह्या अपने पिता का कॉल उठाता है तो टेलीफोन धमाके से गूंज उठा और हमास का टॉप आतंकी जमीन पर ढेर हो गया। इन्हीं सब घटनाओं की वजह से हिजबुल्लाह ने मोबाइल फोन का इस्तेमाल बंद करके पेजर का इस्तेमाल किया ताकि इजराइल फिर कोई साजिश न कर पाए। लेकिन हिजबुल्लाह ये भूल गया कि दुनिया की सबसे खतरनाक एजेंसी है इजराइल की मोसाद। अब तक इजराइल ने लेबनान में हुए पेजर वॉकी टॉकी विस्फोट की जिम्मेदारी नहीं ली है, लेकिन हिजबुल्लाह को शक है कि ये इजराइल का ही काम है। 100 ग्राम के कम्युनिकेशन डिवाइस पेजर के जरिए किसी की हत्या करने की सोच की तकनीक और रणनीति इजराइल ने ईजाद कर दी है। हिजबुल्लाह के नेता हसन नसरल्लाह ने अपने कार्यकर्ताओं को मोबाइल फोन यूज पर पाबंदी इसलिए लगाई ताकि इजराइल की नजर से बच सके, लेकिन उन्हें भी नहीं मालूम था कि उनका पेजर ही मौत का पैगाम लेकर आएगा। हमारी नजर लेबनान और इजराइल पर बनी हुई है। देखते रहिए Jansatta और कमेंट बॉक्स में बताइए लेबनान में हुए पेजर ब्लास्ट और वॉकी टॉकी ब्लास्ट में किसका हाथ हो सकता है।